श्री लंका में बम धमाकों के चार दिन बाद आतंकी संगठन जैशे मोहमद ने यूपी और उत्रखन के दो रेलवे स्टेशन के रेलदे मास्टर के पास आतंगवादी संगठन के नाम से चिठ्थी पहुचाई है इस चिठ्थी ने सुरक्षबलो के होश उड़ा दिये हैं चिठ्थी में यूपी के मुख्यमंत्री योगी आधित्यनात, दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विन केजरिवाल और राष्ट्य स्वयम सेवक के प्रमुक मोहन बागवत को जान से मानने की धमके दी गई है बताये जा रहा है कि दोनों रेल्वे स्टेशन पर भेजी गई एक जैसे चिठ्थी में तेरह माई को शामली, बागपत, मेरट, हापपुड, गजरोला, गाजयबाद, मुजफणनगर, बरेली, पानिपत और रोतक रेल्वे स्टेशन को बम से उड़ाने की धमकी दी गई ह जबकि 16 माई को इलाबाद, आयोध्या, गाजयबाद और दिल्ली के प्रमुगधार्मे की स्टलों पर बस स्टेशनों को बम से उड़ाने की धमकी मिली है दोपन्नों के इस पत्र की लिखावट और भाषा को देखकर सुरक्षबल इसे शरारत मान रही है, लेकिन फिर भी इसे लेकर साबदानी बढ़ती जा रही है केंड्रे खूफी एजेंसी ने दिल्ली हरियाना और उत्रकंड राज्य को अलट भेजा है पत्र लिखने वाले ने खुद को जैशे मोहमद का एरिया कमांडर बताया है और लिखा है कि हे मौलाना मुझे माफ कर, मेरे जिहादी की मौत का बदला मैं जरूर लूँगा ये देखकर पता चलता है कि इनके मनसूवे इतने बढ़ गए हैं कि ये ऐसी हरकत करने से कत्राते नहीं हैं दस्तक टीवी के लिए ब्यूरो रिपोर्ट